नमस्ते, मैं हूं विनायक बजाज और मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं वर्ल्ड सीरीज ऑफ पोकर 2022 का फाइनल टेबल। डक्सैक रेस करके आए हैं एस किंग सूटेड के साथ और पॉकेट एसेस है यहाँ पर ईम्स के पास। काफ़ी शांत बैठे थे ये लोग अभी तक फाइनल टेबल पे, कुछ अच्छे हैंड्स पिक नहीं किए हैं, पर जब यहाँ पर हैंड पिक किया है तो बिल्कुल ही फायर वर्क जिसको बोलेंगे। और ace king versus aces in general यहाँ पर पर यहाँ पर स्लो प्ले हुआ है। बिग ब्लाइंड से पॉकेट एसेस सिर्फ फ्लैट करके आए हैं ट्रैप करने के लिए। मुझे लगता है काफ़ी इन्होंने यहाँ पर वैल्यू छोड़ी है, इनको नहीं पता इनके पास एस किंग है ओपोनेंट के पास, बट यहाँ पर एक ट्रैप बिछाते हुए पॉकेट एसेस के साथ बिग ब्लाइंड से सिर्फ फ्लैट किया है इन्होंने। फ्लश ड्रॉ है डगजैक के पास, एस किंग और दो डायमंड। मुझे लगता है उन्हें अपना हैंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग लग रहा होगा, जो है भी, आ, क्योंकि अगर आपको ओपोनेंट के पास यहाँ अगर टेन का पेयर भी है जो कि टॉप पेयर है तो आपको उतना डर नहीं है उस बात से, क्योंकि आपके पास ओवर कार्ड्स हैं, फ्लश ड्रॉ है। और यहाँ पर अब देखते हैं क्या करेंगे, क्योंकि ट्रैप तो इन्होंने प्री फ्लॉप किया था, पॉकेट एसेस के साथ री रेज नहीं करके सिर्फ फ्लैट कर लिया था। और अब देखना चाहेंगे कैसे कंटिन्यू करेंगे, शायद रेज करके आना चाहेंगे फ्लॉप पे, पॉट को बड़े करने की कोशिश करेंगे। आ, देखते हैं कैसे कंटिन्यू करेंगे। इंटरेस्टिंग ट्रैप है ये काफ़ी। फोल्ड तो डेफिनेटली नहीं हो सकता और रेजिंग चिप्स ही लग रहे हैं मुझे, जैसा कि मेरी मैं, मैं देख पा रहा हूँ। शायद ये एक एक मिलियन का एक चिप है, ये येलो ऑरेंज कलर का जो एक चिप है, और डेफिनेटली रेजिंग चिप्स है ये यहाँ पर। आ, इन्होंने यहाँ पर कितनी बड़ी बेट की है ये हमें अभी कुछ देर में पता चल जाएगा, बट रेजिंग है फॉर श्योर। चौदह मिलियन डाल दिया है इन्होंने और आठ मिलियन के आसपास कॉल करना है यहाँ पर डगजैक को कंटिन्यू करने के लिए। पर काफ़ी इंटरेस्टिंग क्योंकि फ्लश ड्रॉ है, I think यही चेक कर रहे हैं मेरे पास फ्लश ड्रॉ है ना, और देखेंगे हाँ है, और शायद ऑल इन के लिए जाएंगे यहाँ पर। काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंड है एस किंग ऑफ डायमंड्स, इस बोर्ड पर दो डायमंड खुले हुए हैं और देखिए ये हम देख पा रहे हैं ऑल इन करते हुए, और snap call by pocket aces. I think ये अपना ट्रैप इन्होंने जो बिछाया है आ, शायद काम आएगा, पर फ्लश ड्रॉ है, नाइन आउट्स हैं, थर्टी सेवन परसेंट चांस आप देख सकते हैं। बहुत खुश नहीं होंगे मुझे लगता है ईम्स यहाँ पर पॉकेट एसेस दिखा के, ऑल्दो इन्होंने ट्रैप बिछाया था, बट मुझे लगता है थोड़ा सा देखिए आप देख पा रहे हैं उनकी शक्ल पे बहुत खुश नहीं है। आइडियली जब आप ट्रैप करके आते हैं पॉकेट एसेस इन जनरल आप एक अच्छी सिचुएशन में होते हैं और आप खुश होते हैं जब ऑल इन ऑल इन हो जाता है, बट यहाँ पर नहीं, बड़ी फाइनल टेबल है और बड़ा रन आउट है। अब पॉट देख सकते हैं, पता नहीं कितने का है, मैं बोल भी नहीं पा रहा हूँ, ये एक सौ एक मिलियन हो गया है। तो शायद ये जो जीतेगा ऑलमोस्ट चिप लीड नहीं तो टॉप टू थ्री चिप्स का पॉट है ये, तो बहुत ही ज़्यादा मैसिव। और यहाँ पर क्वीन आया है, देखिए इनकी शक्ल पे दिख रहा है पसीने आ रहे हैं इनको। जैक एडिशनल आउट्स हो गया है, बारह आउट है इनके पास, पच्चीस परसेंट चांस है।
देखिए क्या होता है, डकजैक भी थोड़े कॉन्फिडेंट तो दिख रहे हैं, ऑल्दो यहाँ पर पॉकेट एसेस लेके ईम्स काफ़ी दुविधा में लग रहे हैं। रिवर का इंतज़ार करते हुए उसके बाद इमोशंस दिखेंगे आपको बहते हुए लोगों के, और नहीं आते हुए बहुत खुश। आ, आपका ट्रैप काम आया पॉकेट एसेस का। ऑल्दो आप प्री फ्लॉप भी ऑल इन करते तो एस किंग से आपको पैसे मिल जाने थे, बट लेकिन फिर भी इस ऐसे एक सिचुएशन होने के बाद मुझे लगता है काफ़ी सांस में सांस आएगी। और देखिए सेकेंड इन चिप्स हो गए हैं हंड्रेड मिलियन चिप्स के साथ, और डकजैक हमारे अब शॉर्ट स्टैक हो गए हैं चार बिग ब्लाइंड के साथ। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग पोकर के वीडियोस देखने के लिए देखते रहे हमारे PokerGO India का चैनल। लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें।